बकाले धान की पर्मुख उबरती हुई समस्या है यह रोग पंजाब, हरियाना, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और उत्तराखण जहां बास्मती धान की खेती होती है पर्मुख रूप से देखा जा सकता है यह रोग बीज रोपर्ण से लेकर फसल के परिपक्व होने तक बिवन्न अवस्थाओं में दिखाई देता है जिससे फसल और गुलवत्ता दोनों के हानी होती है यह रोग मुख्यता बीज जनीत रोग है परंतु जो पिसली फसल के अपसेसों में भी इसके रोग कारक जिवित रहते हैं रोग के परमुक लक्षण नरसरी में दिखाई देते हैं इसमें पौदा पीला पतला होता है और बाद के अवस्था में रोपाई के पस्चाद ये असाधरन रुप से लंबे पौदों में दोजियां कम बनती है और अगर ये पौदे बाद के अवस्था तक अगर जिवित रहते हैं तो उसमें बालियां नहीं बनती है रोग के दूसरी लक्षण में तल गलन या पद गलन भी है इसमें जो पौदों की जड़े काली हो जाती हैं सर जाती हैं और पौदा जमीन से वह तूप जाता है और उसके बाद पूरे खेट में पौदे सुखे हुए दीख सकत ऐसे पौदे निश्चित चपों में नहीं होते हैं और पूरे खेत में बिखरे हुए होते हैं किसान भाईयों यह बहुत उपयूप समय है जब आप रस्मती धान में आप लर्सरी तयार करने जा रहे हैं तो इसके लिए आप सबसे पहले बीज पर ध्यान देना है आप विस्वस्मय शुरोतों से ही बीज खरीदें बीज को नमक पानी के गोल में एक बार निकाल लें इसके लिए आप 20 लीटर पानी में 150 ग्राम नमक को मिलाकर गोल बना लें और उसको 15 मिनिट तक उसमें बीज को दाल कर छोड़ दें 15 मिनिट के बाद आप विजो को अच्छे से हिलाएं और जिससे की जो रोग रसी बीज है और वो उपर तैरने लगेंगे और उसके बाद आप उन विजो को निकाल दें और बचे होए विजो को 2-3 बार साफ पानी से धोलें उसके बाद उसमें 2 ग्राम परती लीटर पानी की दर से कार्वेंटाजीम 50% WP जो की बाविस्टीन के नाम से बजार में उपलब्ध है उसका गोल बनाकर बीजो को 24 गंटे तक उसमें रख लें और उसके बाद आप गिली पौशाला में बिजाई करें दूसरा आप बीज को आप ट्राइकोडर्मा हार्जियानम 10 ग्राम परती किलो बीज की दर से भी आप बीज सोधन कर सकते हैं नर्सरी में आप ट्राइकोडर्मा हार्जियानम या सुरो मोनाज फ्लोरो सेंस का पाउडर दस से 25 ग्राम पर्ति बर्ग मीटर की दर्श से आप उसका छिटकाव करें और उसके बाद उसमें आप नर्सरी लगाएं आप खेट की निगरानी करते रहें आप ध्यान रखें कि जब आप पौद निकाल रहे हैं तो जड़ उनकी तूटे नहीं रुपाई से पहले आप पौद सोधन कर सकते हैं पौद उपचार के लिए आप एग ग्राम पर्ति लीटर पानी की दर्श से कारवन डाजिम या नेट की रुपाई कर दे फसल की निगरानी करते रहें अगर आपको खेट में लक्षन दिखाई देते हैं और थोड़े से पौदों में ये लक्षन है तो आप ऐसे पौदों को निकाल सकते हैं